किसानों का खेत में उत्पादित किया गया माल अब डायरेक्ट ग्राहकों तक पहुंचेगा। इसके लिए न्यू नरसाला में आज परिसर के नागरिकों की मौजूदगी में उद्घाटन किया गया। इस मौके पर परिसर के नागरिक बड़ी संख्या में मौजूद थे। आए दिन किसानों का आंदोलन पूरे भारतवर्ष में किया जा रहा है। किसानों को मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल पा रही है। किसान दिन रात अपनी खेती में खून पसीना एक करते हुए अनाज, सब्जी, फल फ्रूट आदि का उत्पादन करता है, लेकिन जब किसान अपना माल एपीएमसी मार्केट हो या मंडियों में बेचने जाता है तो उनके उत्पादित माल को दलाल खरीद कर व्यापारियों को देता है। छोटे व्यापारी बड़े व्यापारियों को माल कुछ कमीशन लेकर बेचते हैं, जिसके बाद व्यापारी दुकानदार को बेचते हैं। बाद में वो माल ग्राहक को दिया जाता है। किसान का माल जिसकी कीमत तकरीबन पंद्रह रुपए किलो होती है, वो इन सारी प्रोसेस को पार करते हुए आखिरकार ग्राहक तक तो माल चालीस रुपए किलो का हो जाता है। कहने का तात्पर्य है कि जो माल ग्राहकों तक पंद्रह या बीस रुपए मिलना था वो उन्हें चालीस रुपए तक पड़ जाता है, यानी ग्राहकों को एक किलो के पीछे बीस या पच्चीस रुपए ज्यादा देना पड़ता है। इससे किसानों और ग्राहकों की लूट मची थी। किसान और ग्राहकों को काफी नुकसान भी हो रहा है। इस बात को ध्यान में रखते हुए Bhimsen Pench farmer producer company limited तहसील पारशिवनी जिला nagpur इनके तत्वावधान में किसानों की और ग्राहकों के हितों में ध्यान रखकर पूर्वी शेतकरी बाजार दुकान शुरू किया है, जिसका उद्घाटन किया गया। इस मौके पर तमाम मान्यवर मौजूद थे।
दर्शकों, हम बता सकते हैं कि इस समय में भारतवर्ष में किसानों को लेकर कई आंदोलन किए जा रहे हैं। आए दिन किसानों की जो, अ, बद-, अ, बदहाली जो हो रही है उसके लिए आखिरकार जिम्मेदार कौन? किसान अपने खेती में कई ऐसे उत्पादन करता है, मगर अफसोस कि उसे सही दाम नहीं मिलते, जिसके चलते किसानों का माल बीच वाले लोग खा जाते हैं और इसी के चलते किसानों को जो नुकसान हो रहा है इसको ध्यान में रखते हुए, खासतौर पे उन ग्राहकों का भी नुकसान हो रहा है, इस बात को ध्यान में रखते हुए भीमसेन, अ, पेंच फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी की जानिब से तमाम लोगों के हितों को ध्यान में रखते हुए इस तरह की यह शॉपिंग, अ, यहाँ पे खोली गई है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हर किस्म की सब्जियां हैं और जिसके जो रेट है काफ़ी कम है और, अ, सेंद्रिय जिसको बोलते हैं इस प्रकार का, अ, ये जो पूरा स्ट्रक्चर इसका बना हुआ है। कोई आइए हम सीधा रुख करना चाहेंगे। इस समय में हमारे साथ में कुछ कृषि अधिकारी है, उनसे जानना चाहेंगे। शेंडे जी सर, यह बताएं कि जिस तरह से ये जो कामकाज हो रहा है और किसानों का जो माल, आखिरकार ऐसी क्या जरूरत पड़ी कि आप लोगों को ये प्राइवेट आउटलेट निकालना पड़ा?
यदि अपन देखेंगे तो फार्मर जो है वो प्रोडक्शन लेना जानता है, कृषि उपज लेना जानता है, लेकिन मार्केटिंग या फिर उसको बेचने का जो तरीका है उसका जो भी हमेशा का है उसी तरह से करता है। यदि अपन देखेंगे तो फार्मर का जो माल है उसका 25% या 30% भी उसको नहीं मिलता, लेकिन ग्राहक को जो लेना पड़ता है वो ज़्यादा भाव से लेना पड़ता है।
हमारा काम है कि फार्मर को उपज के साथ-साथ जो विपणन की स्थिति है या मार्केटिंग जो अपन बोलते हैं वो भी सिखाना, लेकिन अकेला जो, अ, फार्मर है वो कुछ नहीं कर सकता। इसलिए ग्रुप के माध्यम से या फार्मर प्रोड्यूसर के माध्यम से, जहाँ पे अभी अपन यहाँ पे देखेंगे कि भीवसन पेंच फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी है, तो इसको 300 फार्मर अटैच हुए है। तो ऐसे जगह पे यदि अपन देखेंगे तो 300 फार्मर अलग-अलग कृषि उपज लेने वाले हैं, उनको जो भाव मिलता नहीं और, अ, जो भी सिटी के ग्राहक है उनको अच्छा माल नहीं मिलता या फिर महंगा मिलता है, तो दोनों की ज़रूरत है।
बिल्कुल, और इसी ज़रूरत को म-, ध्यान में रखते हुए इस तरह के ये आउटलेट यहाँ पे बनाया गया है। इस समय में हमारे साथ में नाबार्ड के सोनोने जी है, आइए उनसे भी जानना चाहेंगे। सर ये बताइए, क्या कहना चाहोगे आप?
खरं म्हणजे मागणी, मागणी तसा पुरवठा हा एक स्तुत्य उपक्रम आहे। शेवटी शेती हा व्यवसाय आहे आणि शेतकरी हा व्यावसायिक आहे। त्याच्यामुळे व्यवसायाला लागणारे जे जे काही पैलू असतात, ज्या ज्या गोष्टी तुम्हाला लागतात एक व्यवसाय म्हणून, तर त्या सर्व गोष्टी तुम्हाला करता आल्या पाहिजेत आणि त्या तुम्हाला जमल्या पाहिजे। त्याच्यामुळे जे काही तुम्ही शेती करताना जे काही तुम्हाला इनपुट लिंकेजसाठी जे काही लागते, बी, बियाणं, कीटकनाशकं, इतर ज्या वस्तू ज्या लागतात तुम्हाला, आणि त्यानंतर तुम्ही जे काही, अ, तुम्ही पिकवता तर त्याचं तुम्हाला त्याचं ते standardisation, grading, marketing, logistics, even तुम्हाला सर्व्हिसेससुद्धा देता आल्या पाहिजे। शेवटी तुम्ही जे काही पिकवता त्याच्यावर पहिला अधिकार तुमचा आहे। त्याच्यामुळे त्याला योग्य भाव मिळतो किंवा नाही, त्याला रास्त भाव मिळाला पाहिजे। तुमचं जे शोषण जे तुम्ही असंघटित असल्यामुळे होते ते आपल्याला, अ, बऱ्याच अंशी कमी करायचं आहे। त्याच्यामुळे शेतकऱ्याच्या भावाला योग्य, अ, भाव कसा मिळेल ते आपल्याला इथे बघायचं आहे। तर त्या, अ, दृष्टीने हे उचललेलं एक चांगलं पाऊल आहे।
बिल्कुल, काफ़ी अच्छी पहल है और इसका फायदा यकीनन इस परिसर के तमाम नागरिकों को होने वाला है। इस समय में हमारे साथ में एक, अ, शहर के एक ऐसे सामाजिक कार्यकर्ता जिन्होंने बखूबी के साथ कई ऐसे काम किए हैं और लोगों के कई कामकाज भी आए हुए हैं, संजय सत्यकार इस समय में मौजूद है। आइए उनसे जानना चाहेंगे। संजय जी, ये बताएं कि जिस तरह से ये जो कामकाज किया है ये दर्शकों के लिए, ग्राहकों के लिए कितना फायदेमंद साबित होने वाला है?
ये एक तरह का सब्जी और किसान से उग-, किसान की जो उपज है वो, अ, महिलाओं को, लोगों को, परिवार के लिए बहुत ज़रूरी है। एक तरफ जरूरी है और किसान उपज कर रहा है, पर दोनों खुश नहीं है। जो बेच रहा है उसको उसके पैसे नहीं मिल रहे, उगा रहा है उसको उसके पैसे नहीं मिल रहे, और जो उसका वापर कर रहा है उसको उससे बहुत ज़्यादा पैसे देना पड़ रहा है। इसका कारण है कि जो बिचौलिए दलाल है, ये इसको कहीं तो भी ब्रेक करना और किसान से जो माल उ-, उ-, तैयार हुआ है वो डायरेक्ट, अ, पब्लिक तक जाना चाहिए। वो उपक्रम के माध्यम से हमने आज हमारे ये आज आए हुए सहकारी के मार्गदर्शन के माध्यम से आज ये, अ, ये जो नरसाड़ा एरिया है उसमें ये शुरू किया है। शहर का ये पहला आउटलेट है। कोशिश करेंगे कि अगर इस तरह से अगर और, और लोग आगे आए तो हम इस तरह के nagpur शहर में कुछ और केंद्र शुरू करने की हमारी मानस है।
तो आप थे संजय सत्तकार, जिन्होंने बखबेर बेबा के साथ बात करते हुए ये कहा कि अगर किसानों की तरफ से पंद्रह रुपए किलो के हिसाब से ग्राहकों के लिए यदि कुछ माल है तो जब ये माल जब वे मार्केट में जाते हैं, जैसे एपीएमसी जिसे कृषि उत्पन्न बाजार समिति कहते हैं, या बाकी के जो प्राइवेट जो मंडियां होती है, इनमें ये माल जाता जरूर है। और वहाँ के जो दलाल लोग होते हैं, दलाल के मात्मा जरिए फिर वो एक व्यापारी के पास जाता है, व्यापारी के पास बड़े व्यापारी के पास जाता है, उसके बाद बड़े व्यापारी के पास जाता है और फिर व्यापारी के पास में फिर उस दुकानदार के पास माल आता है और दुकानदार के पास से फिर वही माल आखिरकार ग्राहकों के पास आता है। तो ये जो पूरी प्रक्रिया होती है, यानी पाँच रुपए का माल जब ग्राहक, उत्पादन उसका जो कीमत होती है पाँच रुपये होती है, लेकिन जब ग्राहकों के पास आता है तो पच्चीस रुपया होता है। आखिरकार बीस रुपया ज़्यादा का इस ग्राहकों को देना पड़ता है, जबकि किसानों को इतने पैसे नहीं मिलते। इस बात को ध्यान में रखते हुए काफ़ी अच्छी ये पहल की है, जिसका तमाम लोग सराहना कर रहे हैं। और इसी तरह से शहर में ऐसे आउटलेट लगते रहे और लोगों को कच्चा, काफ़ी अच्छा पौष्टिक इस तरह का खाना, इस तरह की सब्जी मिलता रहे, क्योंकि भारत तब तक मजबूत नहीं हो सकता जब तक इस देश का नागरिक मजबूत नहीं हो सकता। और देश का नागरिक तभी मजबूत होगा जब ऐसे सामाजिक काम लिए जाएंगे। ढेर सारी शुभकामनाएं देते हैं। न्यू नरसाला से कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS nagpur।